मगही पान,शाही लीची,मिथिला मखाना और जर्दालू आम को बिहार बजट से भी Good News मिला है। सरकार की ओर से सदन में बताया गया है कि इन्हें जीआई टैग मिला है। वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा है कि हर खेत में पानी और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए बजट में विशेष प्रावधान किया गया है। किसानों की आमदनी बढ़ाने के लिए सरकार दृढ़ संकल्प है। बिहार विधानसभा में बजट पेश करने के दौरान वित्त मंत्री विजय चौधरी ने कहा है कि हर खेत में पानी और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए बजट में विशेष प्रावधान किया गया है। गुणवत्तापूर्ण उत्पाद के रूप में पहचान बनाने वाली शाही लीची, मिथिला मखाना, मगही पान और जर्दालू आम को जीआई टैग मिला है। उन्होंने कहा है कि बंजर भूमि में लेमन ग्रास की खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है। गंगा नदी के किनारे ऑर्गेनिक खेती के लिए भी योजनाएं बनाई जा रही हैं। विजय चौधरी के मुताबिक बजट में सोलर लाइट के लिए तीन सौ बावन करोड़ का प्रावधान किया गया है। कजरा और पीरपैंती में सोलर ऊर्जा परियोजना लगाने का निर्णय लिया गया है। नीचे मछली ऊपर बिजली की योजना है। जल जीवन हरियाली अभियान के लिए वर्षा जल संचय करने वालों को होल्डिंग टैक्स पर पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। बिहार बजट 2023 में शाही लीची, मिथिला मखाना, मगही पान और जर्दालू आम के अलावा मछली पालन योजना पर भी सरकार की जोर है। वित्त मंत्री ने कहा है कि नदी जोड़ योजना के पूरा होने से बाढ़ की समस्या में कमी आएगी, साथ ही कृषि को बढ़ावा मिलेगा। कोसी मेची लिंक पर काम चल रहा है। पशुधन मछली पालन के लिए पाँच सौ पच्चीस दशमलव तीन आठ करोड़ का प्रावधान किया गया है। सीएम ग्रामीण आवास सहायता योजना के अंतर्गत पचास हजार की राशि उपलब्ध कराने की योजना है। दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पिचासी करोड़ की बजट में राजकोषीय घाटा तीन फीसदी से कम रखने की कोशिश की गई है। दो हजार तेईस चौबीस का सकल राज्य घरेलू उत्पाद आठ लाख अंठानवे हजार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए अनुमानित है। वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया है कि बिहार के विकास के बिना देश के अपेक्षित विकास की कल्पना अधूरी है। पिछले दस साल में बिहार की अर्थव्यवस्था लगभग तीन गुनी हो गई है। बिहार का सकल घरेलू उत्पाद दो हजार ग्यारह बारह में दो दशमलव चार सात लाख करोड़ रुपए था, जो दो हजार बाईस तेईस में बढ़कर छह दशमलव सात पाँच लाख करोड़ रुपए हो गया है।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।